4.8.2 तत्वों के आवर्ति गुण Periodic Properties of Elements आवर्त नियम के अनुसार तत्वों को उनकी पर्मानु संख्या के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करने पर तत्वों के गुणों में आवर्तिता, periodicity पाई जाती है बढ़ती हुई पर्मानु संख्या के साथ Electronic विन्यास की पुन्रावृती ही गुणों की आवर्तिता का आधार है आवर्सारनी में जब हम वर्ग में नीचे की ओर बढ़ते हैं तथा आवर्त में बाई से दाई ओर बढ़ते हैं तब हमें तत्वों के भौतिक व रासायनी गुणों में नियमित परिवर्तन मिलते हैं आईए हम कुछ आवर्ति गुणों का अध्ययन करें पहला संयूजक्ता, Valency संयूजक्ता तत्वों का महत्वपून गुण धर्म है इसे तत्व के electronic विन्यास के आधार पर समझा जा सकता है किसी तत्व के बाहितम कोष में उपस्थित इलेक्टरों की संख्या या अस्टक पून करने के लिए आवश्यक इलेक्टरों की संख्या संयूजक्ता है क्या अब आप बता सकते हैं कि समुह में नीचे की और आईए इसे सार्णी 4 में दिये गए दूसरे आवर्थ के तत्वों तथा उनके हाइडराइट के द्वारा समझें आवर्थ सार्णी के दूसरे आवर्थ में हाइडरोजन के सापेक्ष तत्वों की सयोजकता 1-4 तक बढ़ती है और फिर 6 तक घटती है दूसरा परमानू आकार – Atomic Size अलग-अलग तत्वों के परमानू का आकार भी अलग-अलग होता है उनके आकारों की तुलना उनकी परमानू त्रज्याओं के मान के आधार पर की जाती है पर्मानु त्रिज्या, अटॉमिक रेडियस से तात्पर्य है पर्मानु के नाभिक के केंद्र से उसके बाहतम इलक्ट्रोनिक कोश के बीच की दूरी सालनी पाँच में समु 17 के तत्वों की पर्मानु त्रिज्याएं दी गई है इन्हें बढ़ते हुए क्रम में ववस्थित कीजिए और प्रश्नों का उत्तर दीजिए पहला, किस तत्व का पर्मानु आकार सबसे बड़ा तथा किस का सबसे छोटा है दूसरा, समुह में उपर से नीचे जाने पर पर्मानु आकार में क्या परिवर्तन होता है हम देखते हैं कि समुह में उपर से नीचे जाने पर पर्मानु का आकार बढ़ता है इसका कारण है कि नीचे जाने पर एक नया कोश चुड़ जाता है इससे नाभिक और बाहरी कोश के बीच की दूरी बढ़ जाती है सारनी छे में तीसरे आवर्थ के तत्वों की पर्मानू त्रिज्याएं दी गई है आवर्थ में बाईयोर से दाईयोर जाने पर पर्मानू त्रिज्या किस प्रकार बदलती है हम देखते हैं कि आवर्त में बाई से दाई ओर जाने पर परमाणू त्रिज्या घटती है नाभिक में आवेश बढ़ने से नाभिक इलेक्ट्रोनों को ज़्यादा आकर्शित करता है जिससे परमाणू का आकार घटता जाता है परमाणू त्रिज्या पर्माणू के नाभिक से उसके बाहरी कोश के बीच की दूरी पर्माणू त्रिज्या कहलाती है वर्ग में उपर से नीचे जाने पर पर्माणू त्रिज्या का मान बढ़ता है आईए इसे शारधातू वर्ग से समझें जैसे जैसे हम वर्ग में नीचे की ओर जा रहे हैं परमाणू तिज्या का मान बढ़ रहा है इसी प्रकार दितिय आवर्त में देखें बाए से दाय जाने पर प्रती इकाई नाभिक आवेश बढ़ने के कारण परमाणू तिज्या कम हो रही है तीसरा धात्विक एवं औधात्विक गुण धर्म मेटालिक एंड नौन मेटालिक प्रोपर्टिस अब तक 118 तत्वों की खोज की जा चुकी है प्रतीक तत्व की अपने कुछ लाक्षणिक गुण होते हैं इनही गुणों के आधार पर प्रारम में तत्वों को मुख्य रूप से दो भागों में बाटा गया धात्व एवं औधात्व सार्णी साथ देख कर बताईए कि कौन से तत्व धन आयन व कौन से तत्व रिण आयन बनाते हैं सार्णी साथ में धात्व एवं औधात्व किस किस ओर स्थित है साल्नी में बायी और से दाइं और जानि पर धात्विक एवं और धात्विक गुण धर्म किस प्रकार परिवर्तित होते हैं हम जानते हैं कि जो तत्व औलेक्टरॉन त्याक कर धनायन बनाते हैं धातुएं कहलाते हैं उदाहरन लोःा, ज़ंक, सोडियम आदी जो तत्व इलेक्ट्रॉन ग्रहन कर रिल्णायन बनाते हैं वे औधात्वें कहलाते हैं उदाहरन ओक्सीजन क्लोरीन आदी आईए इसे अन्य उदाहरनों द्वारा समझें आधुनिक आवर्सार्णी में एक टेड़ी मेड़ी रेखा धात्वों को औधात्वों से अलग करती हैं इस रेखा पर आने वाले तत्व बोरॉन, सिलिकन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, अंटिमनी, टेलूरियम, एवं पोलोनियम, धात्वों एवं औधात्वों दोनों के गुण धर्म प्रदर्शित करते हैं इन्हें और्ध धातु या उपधातु कहते हैं आवर्सार्णी का अवलोकन करने पर हमें ग्यात होता है कि समुह में उपर से नीचे आने पर धात्विक गुणों में व्रिद्धी और औधात्विक गुणों में कमी होती है सोची क्या आवर्त म ये भी इन गुणों में परिवर्तन होता है। इसका कारण पर्मानु आकार में कमी तथा अधिक धनात्मक नाभिक होता है। पर गड़ Günऄ ऑनात्मक नात्मक 60. पर भे इन गई मैं कमी प्रोग में कमी होता है। झाल झाल